अब तक हम Exercise 2.5 का हमने 4 क्वेश्चन तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, इसमें दो क्वेश्चन है हमारे, तो स्टार्ट करेंगे आज। class 9 के मेरे सभी छोटे भाई बहनों को नमस्ते और भारत माता की जय। Factorize करना आपको और एक इंपॉर्टेंट चीज, उदयपुर में जो घटना हुई है कन्हैया लाल जी का तालिबान की तरीके से गर्दन ही काट दी, ये बहुत गलत हुआ है। इसकी घोर निंदा करता है PVS learning प्लेटफॉर्म। हमारे जो पीछे बैठे हैं जेम्स बोर्ड, हमारे कैमरामैन जी, वो भी बहुत दुखी है। इवन मैं, ये इंसिडेंट हुआ था उसके कम से कम 4-5 दिन तक कोई काम ही नहीं कर पाया, ये फैक्ट है। क्योंकि जो सच्चा इंडिया का नागरिक है और जो देश के बारे में सोचता है वो जरूर दुखी हुआ होगा और वो सच में भी डिस्टर्ब रहा है। जयपुर में भी हमने इसका प्रोटेस्ट किया था स्टेचू सर्कल पे, बहुत बड़े लेवल पे, 1 लाख से भी ज्यादा पब्लिक थी और पूरे इंडिया में सब जगह एक शांति प्रिय एक प्रदर्शन होना ही चाहिए, क्योंकि ये जो किया है ये बर्दाश्त न तो किया जाएगा और न करेंगे। Factorize 4x square plus 9y square plus 16z square plus 12xy minus 24yz minus 16xz। अब एक चीज बताओ, मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था x plus y plus z का होल स्क्वायर, तो वही फॉर्मूला हम यहां पर भी अप्लाई करेंगे। तो using identity, using identities x plus y plus z का होल स्क्वायर, तो ये क्या देखो x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z और टू जेड एक्स। इसको मैंने आपको डीपली कॉन्सेप्ट वाली क्लास में, इंट्रोडक्शन वाली क्लास थी ना, उसमें बता रखा है मैंने, ठीक है। ये पूरा आपका। अब आपको क्या रखा है देखो, पहले, इससे पहले वाला जो क्वेश्चन किया ना हमने, वो हमें ऐसे दे रखा था और हमने इसको ऐसे ओपन किया। अभी हमें क्या करेगा इस क्वेश्चन में ऐसे दे रखा है और इसको ऐसे लेकर आना है। तो देखो हम यहां पर देखते हैं, ये वाला क्वेश्चन देखो, क्या मैं इसको 2x का होल स्क्वायर लिख सकता हूं ना, 2x का होल स्क्वायर, इसको क्या लिख सकते हैं 3y का होल स्क्वायर, जेड स्क्वायर कितना हो जाएगा 4z का होल स्क्वायर, 2 इंटू, अब देखो ये आपका यहाँ पर 16 माइनस का आ रहा है, तो हम क्या करें यहाँ पर ऑलरेडी इसको माइनस में ले लो, कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा, पावर तो इवन है भैया। अगर माइनस फोर जेड का स्क्वायर करते हो तो प्लस का सिक्सटीन जेड स्क्वायर ही आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इसको इससे माइनस ले लो क्योंकि आगे माइनस आ रहा है आपका। वाई Y आपका ये रहा, तो ये क्या हो जाएगा थ्री वाई इंटू जेड, ये आपका है माइनस फोर जेड। अब देखो इनको मल्टीप्लाई करो, two into three six, six into minus four कितना, माइनस का ट्वेंटी फोर आ गया, ठीक है। और <clears throat> रुको एक बार वाई नहीं, पहले एक्स वाला तो ले ले, तो पहले एक्स वाला ले लो, एक्स आपका ये रहा टू एक्स और ये आपका वाई है थ्री वाई, तो ये हो जाएगा देखो two into two four, four into three twelve, तो ट्वेल्व एक्स वाई आ गया, ठीक है। उसके बाद टू वाई जेड, तो टू इंटू वाई कितना आपका, वाई ये रहा थ्री वाई, और जेड कितना है माइनस का फोर जेड है। करो मल्टीप्लाई करो, two into three six, six into minus four twenty four, minus का ट्वेंटी फोर वाई जेड, माइनस का ट्वेंटी फोर वाई जेड। उसके बाद यहां पर लिख देता हूं मैं आपके लिए प्लस, है ना। अब आपका है two Z X, two Z X, तो जेड आपका ये रहा माइनस का फोर जेड, और ये कितना हो जाएगा आपका एक्स ये रहा टू एक्स हो जाएगा। तो सेम हमने क्या कर लिया, इसको सेम ऐसे लिख लिया। अब आपको इसको ऐसे लिखना है, तो देखो x क्या हो गया आपका, x क्या हो गया आपका टू एक्स हो गया, y क्या हो गया आपका थ्री वाई हो गया, और z क्या हो गया आपका माइनस का फोर जेड हो गया। अब आप इस चीज को यहां पुट करो तो ये हो जाएगा देखो आपका टू एक्स प्लस का थ्री वाई और प्लस और माइनस क्या, माइनस का फोर जेड। अब अगर आप इसको ओपन करोगे ना इसको, तो आपका यही आंसर आएगा, तो यही आपका आंसर है। चलो नेक्स्ट, चलो सेकंड क्वेश्चन ध्यान से देखना, करना तो वैसे ही है लेकिन आपको रूट में दे रखा है। तो इधर देखो ध्यान से, two x square plus y square plus eight z square minus two root two x y plus four root two y z minus eight x z. अब देखना वही आइडेंटिटी हम यूज करेंगे जो हमने पहले की थी, यूजिंग आइडेंटिटीज। ओके, तो ये हो जाएगा आपका x plus y plus z का होल स्क्वायर, तो x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x, ठीक है। एक्स स्क्वायर, तो क्या हम देखो यहां पर एक जगह यहां पर यहां पर माइनस है, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, देखो और रूट भी दे रखा है आपको, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, रूट टू एक्स का होल स्क्वायर। अरे root two into root two करोगे तो वापस टू आ जाएगा, अगर आप टू का एक्स, टू एक्स का होल स्क्वायर करोगे फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, लेकिन हमें चाहिए तो टू एक्स स्क्वायर ही, तो हम इसको क्या कर देंगे रूट में ले लेंगे, क्योंकि root two into root two आपका टू होगा, है ना। इसको ऐसे ले लो, इसको छेड़ो मत तो कुछ, अब जेड है ना, इसको आप है ना एक काम करो, माइनस का रूट टू एक्स स्क्वायर ले लो, माइनस का पावर इवन है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्लस ही आएगा। जेड स्क्वायर, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, टू रूट टू जेड का होल स्क्वायर। क्यों? क्योंकि देखो अगर हम two root two into two root two करते हैं तो टू और टू तो फोर हो जाएगा, और root two into root two कितना, टू हो जाएगा, तो एट आ गया आपका। इसलिए हम क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं, two root two into two root two, तो टू रूट टू का होल स्क्वायर हो गया आपका ये, और जेड का स्क्वायर हो गया। अब, अब आपका यहां से स्टार्ट होता है, देखो two root two x y चाहिए तो यहां पर है आपका टू एक्स कितना आपका, अब आप सीधा यहां से ले लिया करो बस, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और वाई कितना आपका, ये रहा वाई। अब देखो चेक करो, ये पूरा पेयर और ये पूरा पेयर सेम मिलना चाहिए। उसके बाद टू इंटू वाई जेड, तो वाई ये रहा आपका into two root two z, तो देखो two into two four, four root two y z आ गया, माइनस एट एक्स जेड, तो ये हो जाएगा एट एक्स कितना आपका, माइनस का two root two x into आपका कितना हो जाएगा ये जेड, ये रहा टू रूट टू जेड। इसको देखो आप सॉल्व कर लो, यहाँ पर आपका टू आएगा, ये टू आएगा है ना। तो देखो ये कितना हो गया आएगा आपका two root two, root two into root two two, two into two four और फोर इंटू टू एट आ गया एट, और एक्स जेड हो गया। अब आप इसको एक्स वाई जेड क्या हो गया आपका, एक्स आपका ये रहा, वाई ये रहा, जेड ये रहा, एक्स हो गया minus root two x, y कितना हो गया आपका, वाई तो वाई रहेगा, और जेड कितना हो गया टू रूट टू जेड। अब आप इसको यहां पर पुट करो, एक्स की वैल्यू क्या है minus root two x plus y कितना आपका, वाई रहने दो, plus two root two z का होल स्क्वायर। क्लियर है? अगर आप चाहो तो इसको अलग अलग भी ले सकते हो। देखो minus two root two x plus y plus two root two z, एक तो ये हो गया, और एक और ले लो minus two root x plus y plus two root two z, ऐसे भी आप ले सकते हो, इसको अलग अलग भी ले सकते हो, ऐसे भी ले सकते हो। चलो बाकी का जो हमारा क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। PVS learning चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Bye bye, love you all.